नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। लगभग हर व्यक्ति 6 महीने 1 साल में कभी ना कभी loose motion या दस्त का मरीज ज़रूर बनता है। उसे कभी ना कभी दस्त, loose motion या अतिसार की समस्या ज़रूर होती है। तो ऐसे में मैं आपको एक आयुर्वेदिक या आयुर्वेदिक ना कहें, योग से संबंधित एक मुद्रा बताने जा रहा हूँ। यह hath yoga का एक रूप है। इस hath yoga mudra के उपयोग से आप सिर्फ 15 मिनट 20 मिनट अगर आप इसे करते हैं तो कितना भी तेज़ आपको दस्त हो या loose motion हो, उसे आप नियंत्रित कर सकते हैं। क्योंकि जब भी अगर आपको दस्त, loose motion या अतिसार होता है तो आप बार बार अपने दोनों हाथों की उंगलियों को और को मुट्ठी बनाकर अच्छे से दबाएंगे और उसे खोलेंगे। यह एक ऐसी मुद्रा है जिसका आप उपयोग करने से आपको डॉक्टर के पास जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसका आप चमत्कारिक उपयोग करके देख सकते हैं। केवल बस आपको अपनी मुट्ठी को, अपनी उंगलियों को मोड़ के मुट्ठी बनानी है, जोर से दबा के मुट्ठी बनानी है, फिर उसे खोल देना है, फिर मुट्ठी बनानी है और फिर खोल देना है। यही प्रक्रिया आपको 15 से 20 मिनट तक करना है। इससे हाथों और कंधों के भी विकार दूर होते हैं, शरीर की चर्बी भी गलती है, मोटापा भी इससे दूर किया जा सकता है। असल में बार बार हाथों की उंगलियों को मुट्ठी बनाना और फिर खोलना, ये एक बहुत ही प्राचीन hath yoga mudra है। इसका वर्णन हमारे hath yoga के प्राचीन ग्रंथों में है और यह एक प्रकार का एक्यूप्रेशर थेरेपी भी इसमें जुड़ा हुआ है। तो यह सब मिलके आपके कितनी भी तेज दस्त हो, आपके इस loose motion को नियंत्रित आप कर सकते हैं। तो आप इन मुद्राओं का उपयोग करें और स्वस्थ और सुखी रहें। धन्यवाद।